नमस्कार दोस्तों, SSC adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। अब आप सोच रहे होंगे सर आज वो एमटीएस वाला सेशन कहाँ गया? भैया एमटीएस वाला सेशन कहीं नहीं गया। आज एक्चुअली मुझे मतलब मंथली का कंपाइलेशन एक करना था और इसलिए मैंने ये निर्णय लिया कि आज मैं एक the 10 Minute Show करूंगा आपके लिए। तो the 10 Minute Show में ऐसा रहता है कि बिना कोई देर किए मैं आपको, जैसे डेली हम लोग एक नया सीरीज शुरू कर रहे हैं, डेली हम लोग 14-15 क्वेश्चन ऑन एन एवरेज 8 से 9 करंट अफेयर की क्लास में पढ़ते हैं। उनमें 2-4 प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से, कुछ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने उनका पूरा यहां पे मासिक संग्रह कर दिया और आपके लिए ले आया the 10 Minute Show. और ये the 10 Minute Show monthly compilation है आपके। अब ये वीडियो आपको हर महीने की 1 या 2 तारीख को मिला करेगी, जो आपके एग्जाम के लिए मददगार साबित होगी। क्लियर है? बिल्कुल। चूंकि आज इसका पहला डे है तो आप लोग से रिक्वेस्ट रहेगा कि इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिएगा। तो top 60 current affairs of March 2024, I hope कि आप सभी लोग रेडी होंगे। पहले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। बताइएगा, किस राज्य में भारत का पहला स्वदेशी हरित हाइड्रोजन अंतर्देशीय जलमार्ग को लॉन्च किया गया है? अंतर्देशीय जलमार्ग को लॉन्च किया गया है, बताइएगा। तो सर हरित हाइड्रोजन जलमार्ग अगर आपको याद हो तो ये लॉन्च किया गया है तमिलनाडु में। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश ने तंबाकू की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने वाले दुनिया के पहले कानून को निरस्त करने का फैसला किया है? ये टॉप 60 ऑफ मार्च आप पढ़ रहे हैं, थोड़ा तेज पढ़ेंगे। तो निरस्त करने का फैसला किया है न्यूजीलैंड ने। नेक्स्ट, 10वें प्रो कबड्डी लीग का खिताब निम्न में से किसने जीता है? बताइएगा। 10वें प्रो कबड्डी लीग का खिताब निम्न में से किसने जीता है? ए ऑप्शन पुनेरी पलटन ने। अगला, चापचूर कूट महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? बताइएगा। चापचूर कूट महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? राइट आंसर आपके बनेगा मिजोरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस शहर में दुनिया की पहली जूट सूट रेस का आयोजन किया गया? जूट सूट रेस का आयोजन किया गया, जूट सूट रेस का आयोजन किया गया है दुबई में। नेक्स्ट, आपके सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? थोड़ा तेजी से करिएगा, ये 10 मिनट्स हुआ, इसमें सिर्फ रिवीजन मेरा पर्पज होता है, नथिंग एल्स, ताकि आप कम समय में ज्यादा क्वेश्चंस कर सकें। गर्भपात को संवैधानिक अधिकार घोषित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो दुनिया का पहला देश बना है फ्रांस। नेक्स्ट, पांचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 का आयोजन कहां किया गया? पांचवें राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 का आयोजन कहां किया गया? D option New Delhi. Next, Bharat के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किस शहर में किया गया है?
बताइएगा। तो भारत के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन पटना में किया गया है। इस्पात क्षेत्र में भारत के पहले हरित हाइड्रोजन संयंत्र का उद्घाटन कहां किया गया है? आंसर तेजी से करिएगा। हरित हाइड्रोजन संयंत्र का उद्घाटन हरियाणा। नेक्स्ट, विश्व शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत, अमेरिका, जापान या अर्जेंटीना? विश्व शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है भारत में। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस राज्य ने हाल ही में अपना पहला जेनरिक एआई शिक्षक आयरिस को लॉन्च किया है? वैसे आपकी बात बता दें, भारत की पहली जो एआई बेस्ड मूवी है ईरा का ट्रेलर लॉन्च हुआ है, आज ही एक दो दिन हुआ है, ठीक है ना। तो आपसे पूछ सकता है कि भारत की पहली एआई मूवी का नाम क्या है, ईरा। कल सुबह के करंट अफेयर क्लास में मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। कौन सा राज्य भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करेगा? सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म केरल लॉन्च करने वाला है। सरकार ने डाक मतदान के लिए न्यूनतम आयु सीमा बढ़ाकर कितना कर दिया है? डाक मतदान के लिए पचासी वर्ष, पहले अस्सी वर्ष हुआ करता था। पहली एशियाई राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? पहली एशियाई राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन शिमला में किया जाएगा। नेक्स्ट, तामस सुल्योक को निम्न में से किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तामस सुल्योक, तो तामस सुल्योक को चुना गया है हंगरी के नए राष्ट्रपति के रूप में। यह मार्च के टॉप 60 करंट अफेयर है, पूरे मंथ का मासिक संग्रह। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में किसने पहला स्थान प्राप्त किया है? सर पहला स्थान प्राप्त किया है यतिन भास्कर दुग्गल ने। नेक्स्ट, निम्न में से किस शहर में विश्व के सबसे बड़े साहित्यिक कार्यक्रम साहित्योत्सव का आयोजन किया जाएगा? साहित्यिक कार्यक्रम साहित्योत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। विश्व बैंक के महिला व्यवसाय और कानून सूचकांक 2024 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 2024 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सी ऑप्शन 113वां। अगला, कटलस एक्सप्रेस 24 नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन कहां किया गया? कटलस एक्सप्रेस 24 नामक सैन्य अभ्यास, तो कटलस नामक 24 ये सैन्य अभ्यास हुआ है सेशल्स में। जलवायु परिवर्तन संकट को उजागर करने के लिए किसे इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? A option Amitav Ghosh ji. Next, निम्न में से किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए ऑस्कर अवार्ड 2024 दिया गया है? तो इस बार का ऑस्कर अवार्ड 2024 ओपेनहाइमर को दिया गया है। इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड का आयोजन निम्न में से भारत में भारत में किया गया, यह किसने जीता है? यह जीता है क्रिस्टीना पिस्कोवा ने। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। भारत के पहले इंडोर एथलेटिक सेंटर का उद्घाटन सर उड़ीसा में हुआ, नवीन पटनायक जी के हाथों हुआ। अगला, निम्न में से किसे भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष चुना गया है? भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष, भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष देवेंद्र झाझरिया जी। नेक्स्ट, निम्न में से किसे 2024 के लिए प्रित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? प्रित्जर पुरस्कार इस बार जापान के रिकेन यामामोटो को मिला है, मोटो को मिला है, जबकि डेविड चिपरफील्ड को 2030 का मिला था। हाल ही में आयोजित सतहत्तरवां संतोष ट्रॉफी फुटबॉल टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? सतहत्तरवें फुटबॉल संतोष ट्रॉफी सेना की टीम ने जीता है। अगला आपके सामने, निम्न में से किस देश ने रुबेला और खसरा से लड़ने में शानदार सफलता के लिए प्रतिष्ठित खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार जीता है? प्रतिष्ठित खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार भारत ने जीता है। अगला, निम्न में से किसे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में सी ऑप्शन किशोर मकवाना जी को नियुक्त किया गया है। प्रतिष्ठित आईएए गोल्डन कंपास अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय उद्योगपति कौन बन गए हैं? उद्योग से जुड़े व्यक्ति कौन बन गए हैं? सर श्रीनिवासन स्वामी जी। मैं एक बात बहुत क्लियर कह रहा हूं, इस the 10 minute show का उद्देश्य मार्च के मासिक संग्रह का मात्र इतना है कि आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का 10 से 15 मिनट में एक संग्रह हो। यहां पे मैं कुछ समझा नहीं रहा हूं, सिर्फ आपका रिवीजन करा रहा हूं। आपके एग्जाम के लिए इस वीडियो का कंटेंट, इस वीडियो की पीडीएफ इंपॉर्टेंट बनेगी। तो डिटेल क्लास में सुबह 8 से 9 करंट अफेयर की लेता हूं, ठीक है ना। डिटेल क्लास में सुबह 8 से 9 लेता हूं डेली SSC adda यूट्यूब चैनल पे। रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता है? 42वीं बार मुंबई ने जीता है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जारी की गई लैंगिक असमानता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को 108वां स्थान प्राप्त हुआ है। अगला, मोहम्मद मुस्तफा हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? मोहम्मद मुस्तफा नए प्रधानमंत्री फिलिस्तीन। अगला, समय वितरण प्रणाली लागू करने वाला पहला देश कौन बन गया है? सर पहला देश बना है भारत। नेक्स्ट, दिव्यांग व्यक्तियों को चुनाव में मदद करने के लिए भारतीय चुनाव आयोग ने कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? देखिए जीएस ऐसा ना, अगर आपको आंसर आता है तो विद इन सेकंड आंसर है, नहीं आता है तो आप इसी क्वेश्चन में 10 मिनट भी लगा दें, नहीं हो पाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले कौन से विदेशी नेता बन गए हैं? ए ऑप्शन पहले बन गए हैं। अगला, फिल इन द ब्लैंक्स और जेम्स बायस को पहली वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार सम्मानित किया गया है 2024 के। तो जेम्स बायस के साथ किसे दिया गया है वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार? यह दिया गया है बीना अग्रवाल, भारतीय मूल। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, पेरिस ओलंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह में किसे भारत के ध्वजवाहक के रूप में नियुक्त किया गया है? सर शरद कमल जी को ध्वजवाहक है भारत के। भारत ने किस देश से अपने नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन इंद्रावती लॉन्च किया है? ऑपरेशन इंद्रावती हैती ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, राष्ट्रीय महिला चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां किया गया जिसका खिताब हॉकी हरियाणा ने जीता है? ए ऑप्शन पुणे ने। अगला पॉइंट आपके लिए, एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन को कहां खोला गया है? सर श्रीनगर में खोला गया है ट्यूलिप गार्डन। नेक्स्ट आपके लिए, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में किस पक्षी के संरक्षण के लिए एक समिति का गठन किया है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए। अगला पॉइंट आपके लिए, हाल ही में किसे राष्ट्रीय जांच एजेंसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? बताइएगा, राष्ट्रीय जांच एजेंसी का महानिदेशक, महानिदेशक के ऑप्शन सदानंद वसंत जी को। भारत का पहला स्वदेशी हाइड्रोक्यूसी यूरिया ओरल सस्पेंशन निम्न में से किस बीमारी के रोकथाम के लिए लॉन्च किया गया है? सर सिकल सेल। इसके लिए 2047 तक इसको एंड करने का भारत सरकार का लक्ष्य भी है। निम्न में से कौन सा देश समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला पहला दक्षिण पूर्व एशियाई देश बन गया है? वो बना है मेरे भाई थाईलैंड। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? नए महानिदेशक बने हैं C option Piyush Anand ji. Next question, निम्न में से किसे 2024 के लिए प्रतिष्ठित एबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? एबल पुरस्कार मिशेल टेलाग्रैंड को दिया गया है। निम्न में से उनतीसवें देवी शंकर अवस्थी सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? देवी शंकर अवस्थी सम्मान से सम्मानित किया गया है निशांत जी को। नेक्स्ट आपके लिए, निम्न में से किसने गोल्डन बुक अवार्ड 2024 जीता है? अब आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कुछ लोग सोच रहे होंगे Ashutosh Sir को कितना तेज पढ़ाना पड़ रहा है, या ये पढ़ा रहा है मास्टर। सिर्फ रीजन एक है कि आपका एग्जाम के समय समय बचे, अन्यथा हमें भी इक्यावन क्वेश्चन में सुबह आठ से नौ में पंद्रह क्वेश्चन में एक घंटे लगा देता हूं। निम्न में से किसे हाल ही में प्रसार भारती बोर्ड में अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है? ये ऑप्शन नवनीत सहगल जी। भारत का पहला ऑयल पाम प्रोसेसिंग संयंत्र किस राज्य में शुरू किया गया है? सर ऑयल पाम प्रोसेसिंग संयंत्र अरुणाचल प्रदेश में। निम्न में से किस राज्य में भारत की पहली एलएनजी बसों को लॉन्च किया गया है? बताइएगा। एलएनजी बसों को लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र में। आ, हाल ही में आयोजित वुमेन प्रीमियर लीग 2024 का खिताब निम्न में किसने जीता है? सर मुंबई इंडियंस ने जीता है। ठीक है, मुंबई इंडियंस, मुंबई इंडियंस होगा ना, हाँ, वुमेन प्रीमियर लीग 2024 खिताब ने, हाँ मुंबई इंडियन, यहाँ पे रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु, अच्छा हाँ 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 हाँ, वो मुझे पहले वाले का याद है, ये सही है भाई, ये 2024 के यही हैं, ये तो 2023 के थे ना, बेंगलोर, एकदम सही है, एकदम सही है, वो मुझे समझ रहा हूं मुंबई इंडियन 2023 वाला याद आ गया, ये 2023 के भी ना रही है, 2024 के। अगला, निम्न में से किसने सरस्वती सम्मान 2023, सरस्वती सम्मान 2023 प्रभा वर्मा जी को रौद्र सात्विकम के लिए, झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को निम्न में से किस राज्य के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? Sir Telangana. Next question, Uday Bhatia के साथ निम्न में से किसे डायना मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? Diana memorial award Mansi Gupta ji को। अगला, गगनयान मिशन पर अंतरिक्ष यात्रियों की मदद के लिए निम्न में से कौन सी ऐप को विकसित किया गया है? ऐप है आपकी सखी। नेक्स्ट, निम्न में से किसे प्रतिष्ठित संगीत कला निधि पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? बी ऑप्शन थोडूर मदाबूशी कृष्णा। अगला, भारत की पहली battery energy storage giga factory कहां स्थापित की जाएगी? गीगा फैक्ट्री जम्मू कश्मीर। और लास्ट 60 प्लस में खेल मनोविज्ञान पर भारत की पहली पुस्तक को हाल ही में लॉन्च किया गया, यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? यह किताब लिखी गई है मेरे भाई बी ऑप्शन बुद्धि प्रकाश शर्मा जी को। ये एक मैंने नया इनिशिएटिव लिया the 10 minute show में। अब हर महीने की शुरुआत में पिछले महीने का आपको इसी तरह टॉप 60 एमसीक्यू मिल जाएगा, जैसे आज आपको मिला है 1 मार्च से 31 मार्च। और आज मेरा रेगुलर सेशन नहीं हो पाया, मैं आपको ईमानदारी से बताऊं, कल रात एसी चलाकर सो गया था तो बुखार जुकाम हो गया। मैं कैम्बीफ्लॉन खा करके पूरी एनर्जी के साथ इस क्लास को लिया, क्षमा करिएगा। और हाँ, एक बात आपको और इन्फॉर्म कर दूं, संभव है कि कल मैं आपके 2 अप्रैल वाली शायद क्लास न ले पाऊँ, क्योंकि मुझे पूरे बॉडी में थोड़ा पेन हो रहा है, बुखार है, और मैं अपने छात्रों से सीधा, मैं सोचा शॉर्ट्स बनाकर इन्फॉर्म करूंगा, सीधा बात करता हूं। तो अगर बाय the way कल सुबह मैं या कल पूरे दिन क्लास नहीं लेता हूं तो समझ लेना इनकी तबीयत ज़्यादा खराब है, तो प्लीज़ मुझे क्षमा करना। लेकिन मैं तैयार हूं, मैं कोशिश करूंगा कि मैं सुबह आके 8 बजे आप लोग एक बार चेक जरूर करना करंट अफेयर के लिए, ठीक है ना। Thank you so much आज के लिए, जय हिंद, जय भारत।
कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा प्लीज, ठीक है ना। कैसा लगा आपको ये नया सीरीज, प्लीज कमेंट करिएगा सभी।